आईपियल के मैचों का प्रसारन हमेशा से नीजी चैनलों पर होता आया है पर इस बार तो स्टार इंडिया ने आईपियल के प्रसारन अधिकार खरीद लिये हैं तो वहीं आईपियल की नई टाइमिंग को लेकर भी बाते चल रही है लेकिन इन सब के बीच जो खबर सामने आई है उसने सब को चौका दिया है जी हाँ अब क्रिकिट प्रेमियों को दूर दर्शन पर भी आईपियल देखने का मौका मिल सकता है तरसल सूष्ण प्रसारन मंत्राले की मंत्री स्मृते रानी ने दूर दर्शन पर इस बार का आईपियल दिखाये जाने का प्रस्ताव खेल मंत्राले को भेजा है कहा जा रहा है कि मोधी सरकार क्रिकिट को बड़ी तादात में दर्शकों तक पहुंचाना चाहती है और इस मामले में दूर दर्शन से बहतर जरिया फिलहाल सरकार को कोई और नहीं मिल रहा है आज भी गाओं और कजबों में भले ही नीजी चैनलों की पहुच ना हो लेकिन दूर दर्शन घर घर देखा जाता है ऐसे में अगर इस प्रस्ताव पर खेल मंत्राले की ओर से मोहल लगती है तो ये क्रिकेट के इतिहास में बड़ा फैसला होगा इससे ना सिर्फ क्रिकेट का फिर दायरा बड़ेगा बलकि आम जनता को नीजी चैनलों के अलावा दूर दर्शन पर भी आईपियल देखने का मौका मिल जाएगा एनमेफ नियूस की रिपोर्ट